नमस्कार मैं हूँ ससी आये जरगां की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं केंदरीय स्वास्त मंत्री डाक्टर हरस्वधन ने कहा कि भारत सरकार COVID-19 वैक्सिन के त्यार होने पर इसके उचित और समान डिस्टिबिशन को सुनिश्चित करने के लिए हर पल काम कर रही है सरकार की सिस प्रात्मिक्ता है कि भाक्सिन के देश के हर नागरिक तक पहुंचने को कैसे सुनिश्चित किया जाए भाक्सिनेशन में COVID-19 मैनेजमेंट में सामिलित हेल्थ केर और वरकस को प्रात्मिक्ता दी जाएगी मंत्री ने कहा कि विसेसग्यों का एक उचस्तरिय दल भैक्सिन से जुड़े हर पहलू पर ध्यान दे रहा है हमारा एक मोटा मोटा अनुमान और लक्ष होगा कि जुलाई 2021 तक लगभग 25 क्रोर लोगों को कवर करने के लिए कुरोना वैक्सिन की 40-50 क्रोर डोज मिल जाए और इसका इस्तमाल किया जाए जाखन मोशम विभाग के अनुसार 6 अक्टूबर तक भारी बारिस की संभावना है राजधानी राची सहीत का इलाकों में बारिस सुरू हो गई है विभाग ने मेग गरज तथा बजरपाद के साथ बरसा होने की संभावना जताई है मोशम को देखते हुए लोगों से अपिल की गई है कि सतर्क और सवधान रहे सुरक्चित अस्थान में सरन ले पेण के नीचे न रहे बता देगे पिछले 24 कंटा में बजरपाद से तीन की मौद जब की चार घायल भी हुए है जारखन में आज 5 अक्टूबर को सरकारी छुटी सभी कर्याले बंद रहेंगे जारखन में 5 अक्टूबर को सरकारी छुटी घोसित किया गया है जारखन में 933 ने संकरमितों के पुष्टी हुई जो बोकारों से 947 देवगर 30 धनबाद 55 दूमका 10 पूर्वी 54 गडवा 14 गीड़ी 18 गोड़ा 32 गुमला 26 हजारी बाग 31 जामतर 18 खुटी 17 कुडरमा 17 लात्तेहार 31 पाकूर 6 जारखन में कुल संक्रमितों के संख्या साथ लाख लाख स्वास्त हुए और एक लाख 274 की मृत्य हो गई भारत में नएक केस चोवाता 1726 मिले है जैबकि 76 जारखन में रविवार को नौ की मौत हुई है जो चत्रा से एक पूर्वी सिमुम से दो लातेहार से दो राची से तीन और पच्मी सिमुम से एक की मौत हुई है रविवार को 907 मरीज स्वास्त भी हुए है स्वास्त मरीज इस प्रकार है बोकारो 79 चत्रा 34 देवघर 44 धानबाद 29 दूमका साथ पूर्वी सिमुम 129 गडवा 42 गोड़ा 50 गुमला 10 1049 जामतला आठ खोटी बारा कोडार्मा एगारा रामगल 20 राची 291 साहिव गंचा सराइकले खर्षवा उनएस मंत्री जगनात महतो की गंबीर इस्थिती में कोई सुधार नहीं है बलिक संक्रमन लगतार बढ़ता जा रहा है बता देखी मेटका अस्पताल में जाच के दौरान उनके फेपड़े में संक्रमन देखा गया है कोविंड के बाद सेवियर नुमोनिया से ग्रसित मंत्री फेपड़े के संक्रमन के भी चपेट में आ गया है चिकित्सकों के अनुसार करीब 80% संक्रमन उन्हें फेपड़ा में फैल चुका है पीपरा में सुपूर्द एक खाक हुए मंत्री हाजी हुसेन राजे के अलप संख्यक कल्यान मंत्री हाजी हुसेन अंसारी किनिदन के बाद उनके पैत्री गाव पीपरा में रवीवार को सुपूर्द खाक किया गया बता दे कि मौके पर मुख मंत्री हमन सुरेन हेलिकोप्टर से उनके गाह पहुचे और उनके पूत्र हाफिज उल हसन से मिलकर धानस पढ़ाया क्रिशी मंत्री बादल पतरलेक सहीत पुर्व क्रिशी मंत्री बिधायक सारट रंधीर सिंग पुर्व स्रम्मंत्री आधिस अमिलित हुए हाथरस की घटना के खिलाफ आज जारखंड में कांग्रेस करेगी सत्यागरा उतर परदेश के हाथ रस में दली यूती के साथ हुई घटना और कांग्रेश के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी और प्रियंका गांधी के साथ हुई दुर्बेभाव के खिलाप कांग्रेश सोमवार को राज भर में सत्यागरह करेगी बता दे कि राज और सभी जिला मुख्यलों में महात्मा गांधी या डाक्टर भीम रा अमेटकर की प्रत्किम्याक के समक्ष कांग्रेश के नेता और करकरता सत्यागरह करेंगे राज धानी में पार्टी के प्रदेश अध्यक्स राज सरकार के मंत्री डाक्टर रामेश्वर उराव के नेत्युत्यों में मुराबादी इस्थित बापु बटका में धारना होगा जार्खन में 85,000 चिकित्सक और पारा कर्मियों की बहाली के जरूरत बना गुपता राज के स्वास्थ मंत्री बना गुपता ने रविवार को गिरिडी पहुँचे और पत्रकारों से बाचित्त के दौरान कहा कि राज में चिकित्सक और स्वास्थ कर्मियों की भारी कमी है उन्होंने कहा कि करीब 85,000 से अधिक चिकित्सक और कर्मियों का बहाली होना जरूरी है तबी स्वास्थ सुविदा को पठरी पलाया जा सकता है उन्होंने कहा कि बहाली की दिशा में पर्यास चल रहा है खुद मुख मंत्री इसके लिए पर्यासरत है कोट का अर्चन बताते हुए मंत्री ने कहा कि कोट से जो समस्या है और दूर होते ही बहाली की पर्क्रिया सुरू होगी महाराश्ट गुजराच से जार्खन आने वालों के लिए खुसखबरी तेवारी सीजन और यात्रियों की भीड को देखते हुए दशिनपूर्व रेल्वे ने हावणा मुंबाई और हावणा आमादाबाद एस्पेसल ट्रेन को प्रती दिन चलाने का फासला लिया है बता दे कि ए दोनों ट्रेने अभी सब्ता में तीन दिन ही चल रही है 28.50 बचों तक नहीं पहुँच रहा ऑनलाइन लर्निंग माटरियल राज्यक के सरकारी स्कूलों के 28.50 बचों तक ही ऑनलाइन लर्निंग माटरियल पहुच रहा है सिक्षा भीभा के काफी परियास के बाद भी इसकी संक्या में बड़ोतरी नहीं हो रही बता दे कि इसके पीछे मुख्य वज़ा अगरामीन चेत्रों में बचों के स्मार्ट फोन नहीं होना बताया जा रहा है जार्खन में कूल 36,447 बड़ा लहा है जिन में 42,24,335 बड़ा थी नमंकी था है जिसमें से सिर्फ 11,95,935 बचों तक ही लणी मटेयल पहुच रहा है भोटरों को रिजहाने के लिए सराब की मांग बढ़ी बिहार में विधान सभा चुनाव की घोसना के साथ ही जार्खन के सराब तसकर सक्रिये हो गए हैं बता दे कि बिहार में सराब बंध होने की वज़ा से जार्खन के सीमोरती इलाकों के रास्ते अवय तरीके से सराब भेजने में तसकर जुटे हुए हैं तसकरी के लिए अलग-अलग रूट भी तलास लिए गए हैं खास बात या है कि घाने जंगल के रास्ते से लेकर सोन नदी की धार पर नाव के सारे भी सराब उस पर भेजी जा रही है देवगर डिसी कम्रेशवर परसा सिंग ने रविवार को बताया कि जाखन सरकार द्वारा अनलोग 5 से समझे दिशा निदेश जारी कर दिया गया है इसके तहट राज ये में कंटेंडमेंट जोन के बाहर सभी धर्मिक असल खोले जाएंगे इसके लिए 8 अक्टूबर से पहले सरकार द्वारा दिशा निदेश जारी कर दिया जाएगा इसके अलावे दूरगा पंडालों में 4 फिट से उची मूर्ती अस्थाफित करने की जाज़त नहीं होगी बता दे कि फिलाल इसकूल कॉलेज कोचिंग संस्थान यम सिनेमा होल को खोलने को लेकर किसी तरह के राहात सरकार द्वारा नहीं दिगए राज्य के सभी जीलों के पंचायत में चलेगा कंग्रेस का हस्ताक्षर अभियान केंद सरकार द्वारा पारित तीनो किसान कानूनों के बिरोध में जार्खन परदेश कॉंग्रेस कमिटी राजे के सभी जीलों में हस्ताक्षर अभियान चलाएगी बता दे कि सभी जीलों के प्रखन पंचायत वा कस्वों में कांग्रेस नेताव द्वारा किसान बिरोधी तीनों कानून के खिलाप हस्ताक्चर अभियान चलाया जाएगा बता दे कि यह अभियान 31 अक्टूबर तक जारी रहेगा बिधान सभा उपचुनाओ को लेकर राहूल और सोनिया गांधी की वर्चुल रैली जाखर में दो सीटों पर होने वाली विधान सबाओ ऊप चुनाओ में कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी और पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की वर्च्वर रैली होगी बता दे कि परदेश कॉंग्रेस ने रैली के लिए समय मांगा है वर्चुल रैली मोखे रूप से बेरमो विधान सभा में ही होगी वही दुमका सीट के लिए जामुमों की ओर से आगरा करने पर वर्चुल रैली का विजन कराया जाएगा खादी गरामो द्योग आयोग के अधिकारियों पर आय से अधिक संपति का मामला दर्ज CBI ACV ने खादी गरामो द्योग आयोग के पूर्व करेकारी पदा अधिकारी सुनिल कुमार के खिलाप आय से अधिक संपति अर्जित करने का मामला दर्ज किया है सीबी आई के एफाई आर में बताया गया है कि एक दिसंबर 17 से 31 अक्टूबर 19 तक सुनील कुमार खादी गरामद्योग आयोग राची में कारेकारी पतादिकारी के तोर पर कारेत थे इस दोरान उन्होंने गलत तरीके से अपनी आय से 34,18,487 रुपए की संपती अरजित की है जारखन की अर्थ वेवस्था पट्री पर लोटी जारखन की लोगों के लिए रहात देने वाली खबर है परदेश की अर्थ वेवस्था पट्री पर लोट गई है बतादे की माल एवं सेवाक कर यानी GST के संग्रह में आय उच्छाल से इसका पता चलता है सितंबर महिने में पिछले साल की तूनला 10 फिश्दी का इजाफा हुआ है 2019 के सितंबर में 1506 करोर GST का संग्रह हुआ था जबकि सितंबर 2020 में या बढ़कर 1656 करोर हो गया है सारना कोड मांग को लेकर 15 अक्टूबर को राजे ब्यापी चक्का जाम सारना कोड की मांग को लेकर केंद्रीय सारना समीती अखिल भरती अधिवासी बिकास परिशद ने 15 अक्टूबर राजे ब्यापी चक्का जाम का आवान किया है इसे लेकर समीती के द्वारा राजे भर में जागरूपता अभियान चलाया जा रहा है बता दे कि इसके तहट रविवार को भल्दन चट्टी गाउं में बैठाक आविजन किया गया जिसमें भल्दन चट्टी, अस्तिनी, तेतर, टोली, आधी गाउं के लोग जूटे हुए थे दूमका के जामा प्रखंड अंतरगत 12 पंचायत के 12 टोला सहरी गाउं में रविवार को ग्रामिन किसान के साथ दूमका लोग सभा सांसत सुनील सुरेन ने किसी चोपाल लगाया इस दवरान किसानों को समुदित करते हुए सांसत सुनील सुरेन ने कहा कि केंद्र सरकार दूरा लाया गे किसी सुधार विधयक से किसानों को लाभ मिलेगा उन्होंने विधयक पर चार्चा करते हुए बताया कि राजी के भीतर एवं बाहर देश के किसी भी अस्थान पर किसानों को अपनी उपज निर्वाद रूप से बेचने के लिए अवसर एवं ब्यवस्थाय पदान किया गया है सेवा ही मेरा धर्म संजय सेट कांके बिधान सवाचेतर के अंत्रगत मेसरा मेर अभीवार को सांसत समधान के अंदर का उदगाटन किया गया इस अशर पर राची संसत सेट ने कहा कि आपने एक सेवा को चुना है मेरा सेवा धर्म है राची संसतिय छेतर की जनता के साथ उनके हर सुकदुख में वह 24 गंटा खड़े है उनका परियास है कि छेतर की जो भी समस्या है उनका समधान अविलम किया जाए रामगार में स्वक्ष भारत मिशन की थीम पर आयोजित हुई प्रतियुगता बता दे कि इस दोरान कई आकसक प्रतिंग बच्चों के द्वारा बनाई गया सहया संग ने अस्थाई करन अठारा हैर वेतन एवं बीमा की मांग की धनबाद के गोविंद पूर पूर्वी पंचायत भावन में प्रखंड अध्यक्ष मामता देवी के अध्यक्सता में हुई जिसमें सरोसमती से प्रस्ताव पारित कर सरकार से सहया का स्थाई करने 18,000 रुपे मांसिक बेतन का भुकतान करने एवं सहया का बीमा कराने की मांग की गई बैठक में कहा गया कि इसके लिए सरकार पर दबाव बनाया जाएगा सरकारी गाइडलाइन का पालन करते हुए मनेगी दुर्गा पुजा राची जीला दुर्गा पुजा समीती की बैठक सत्य अमरलोग पुजा प्रांगन में हुई बैठक में तरह किया गया कि सरकारी गाइडलाइन के तहट समीति के द्वारा छोटी परतीमा स्थापित कर पुजा संपर्ण होगी बैठक में कहा गया कि परसासन को परतीमा के चारो तरफ कपड़े से घेरने के आदेश पर एक बार फिर से विचार करना चाहिए पंडाल के अंदर थोड़ी लाइटिंग एवां भजन आर्ती के समय कम आवाज में साउंड सिस्टम उप्योग करने की जाज़त मिलनी चाहिए कॉंग्रेस ने साथ अक्टूबर को बुलाई चुनाव समीति की बैठक बेरमो विधान सभा उप्योणाव को लेकर उमिद्वार के नाम पर अपनी अम्तिम मुहर लगाने के लिए कॉंग्रेस चुनाव समीति की बैठक साथ अक्टूबर को होगी इस बैठक में पर अपनी चुनाव समीति के सभी सदस्यों को अमंतिरित किया गया है और इसकी जनकारी पर अपनी अक्टूबर तक राजधानी दिली के सभी स्कूल बंद रहेंगे उप मुख मंत्री मनीस ने जनकारी दी है पच्मी सिंभूम में संक्रामन से रिकवरी होने वालों की संख्या बढ़ी है रिकवरी रेट 90.4 तक पहुंचा पलामू के हैदर नगर थाना छेत्र में बिजली विभागने करवाई कर बिजली चूरों को गिरफतार किया 77 उन पर 40-40,000 का जूर्माना भी लगाया है जमसेदपूर बलट बैंक में 7 लोगों ने अपना पलाजमा डूनेट किया है जिने उपायुक्त ने पमान पत्र देकर समानित किया राची में एक करनल के घर से लाखों के गहने चूरा ले भागने की ख़बर है चोरों ने तीन दुकानों को भी निशाना बनाया है ख़बर है कि करनल के घर से 5 लाख के करीब की गहने चोरी हुई है उधर कोडारमा में हत्रस मामले को लेकर केंडल मार्च निकाला गया है पलामो पुलिस ने गुप सुचना के अधार पर छतरपुर थाना से दो मवादी अभिजित यादों के दस्ते को गिरफतार किया है धन्यवाद